करते हैं Shilchar Technology. Shilchar Technology देखिए आज मार्केट पूरा धड़ाम से गिरा है, फिर भी Shilchar Technologies आज सोलह परसेंट अप गया है। Shilchar Technologies अगर देखा जाए तो आप देख सकते हैं इसका ग्राफ कि Shilchar Technologies पहले तो ये एस एम में था जो बल्क में ट्रेड होता है, उसके बाद इसका अब इसका एक एक शेयर भी खरीद सकते हैं और इसका ग्रोथ आप देख सकते हैं। चलिए कंपनी के थोड़ा फंडामेंटल डिस्कस करते हैं। तो Shilchar Technologies देख सकते हैं, स्क्रीन पर चलते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स और टेलीकॉम पावर डिस्ट्रीब्यूशन का ये ट्रांसफार्मर को मैन्युफैक्चर करती है। ट्रांसफार्मर आपका देखा जाए तो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम में भी छोटे छोटे ट्रांसफार्मर होते हैं जो बारह वोल्ट दस वोल्ट पे भी यूज किए जाते हैं। ये आपको स्पेस टेक्नोलॉजी, डिफेंस में और आपको रोबोटिक्स में, मेडिकल साइंस में भी यूज किए जाते हैं। चलिए इसको थोड़ा डिटेल में और भी देखते हैं। Shilchar Technologies का यहाँ पे देख सकते हैं पाँच के वी ए से तीन हज़ार के वी ए का पावर ट्रांसफार्मर रेंजिंग बता रहा है। तो यानी बड़े बड़े ट्रांसफार्मर है उसका मैन्युफैक्चरिंग करती है। इलेक्ट्रॉनिक्स का लिखा है तो इसमें छोटे भी ट्रांसफार्मर इंक्लूड होंगे। और इसका एक्सपोर्ट प्रोडक्ट देखा जाए तो USA, Canada, Middle East, Middle East में भी है और अफ्रीकन नेशन में केन्या और नाइजीरिया में भी है। कंपनी कैपेसिटी देखा जाए तो चार हज़ार मेगा वोल्ट एम्पियर है तेईस तक मार्च इक्कीस तक। लैंड एरिया ये दिखा रखा है। सेगमेंट देखा जाए कैटरिंग का तो इक्कीस की से रिन्यूएबल से एनर्जी, सोलर एनर्जी में देखिए सोलर में भी ट्रांसफार्मर की जरूरत होती है। Wind, hydel, cement, sugar, steel, hydrocarbon industry, power plant में ये ज़रूरत पड़ते हैं ट्रांसफार्मर का वहाँ पे है। बट कर रहा है कि डोमेस्टिक कस्टमर इसका चौवन परसेंट है और बढ़िया है, यानी डोमेस्टिक भी इसका मार्केट है। Company spend less than one percent of its total turnover on R D, यानी अच्छी बात है कि एक परसेंट से कम ही आर एन डी डिपार्टमेंट में इसका खर्च होता है। Company made investment of thirty five crore in new production facility located in Padra, Jambusar. अगर प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा बहुत गलती होगा तो देख सकते हैं, हो सकता है कि एरिया वाइज प्रोनाउंसिएशन चेंज भी हो सकता है। तो थर्टी फाइव करोड़ का क्या है इन्वेस्टमेंट किया है कंपनी ने, ये अच्छी बात है। देखिए इसका कंपनी का माइक्रो कैप है और 35 करोड़ का एक्सपेंशन, कुछ अच्छा खासा एक्सपेंशन हुआ, इन्वेस्टमेंट हुआ है। ये बोल रहा है कि कमीशन हुआ है 2020 में हुआ है, ठीक है। फंड रेज देखा जाए तो कहाँ से किया है, H D F C bank limited, Hong Kong Shanghai bank corporation limited से ये अपना कैपिटल जमा किया है। Company has considered catering and needed renewable energy sector, solar wind in local market, private sector भी और एक्सपोर्ट भी करता है, यानी सोलर एनर्जी में भी देखा जाए तो है, रिन्यूअल में सोलर और विंड एनर्जी में है। चलिए आगे देखते हैं। मार्केट कैप देखा जाए तो अभी 1800 है, आज 16% बढ़ा है। तो एक साल में अगर देखा जाए तो कंपनी ने आप देख सकते हैं कि 4 गुना 5 गुना यहाँ पे रिटर्न दे चुका है कंपनी। चलिए तो मार्केट कैप 1800 का है, करंट प्राइस क्या है 2400 है। हाई देखा जाए 2485 है, लो देखा जाए तो 370 से देखिए 2400 आया है। यदि अगर जिसने भी लो पे खरीदा होगा तो उसने के अपने 4 गुना 5 गुना कर चुके होंगे अपने पोर्टफोलियो को। इसमें पी देखा जाए तो 26 का है, बुक वैल्यू देखा जाए तो 208 रुपये है। R O C R O R O C R O E बहुत बढ़िया है, पचास तिरपन परसेंट और बयालीस परसेंट है। फेस वैल्यू देखा जाए तो 10 है। डेप्ट टू इक्विटी अच्छा, डेप्ट स्टॉक पे बहुत ही कम है, ये और भी अच्छी बात है कि माइक्रो कैप में अगर डेप्ट फ्री स्टॉक है तो बढ़िया है। एबिटा 92.8 करोड़ है, प्राइस टू बुक वैल्यू 11 का है, जो कि इससे देख सकते हैं कि प्राइस टू बुक्स में कहने का मतलब है कि अभी महंगे पर ट्रेड कर रही है पीईजी, लेकिन ग्रोथ के हिसाब से देखा जाए तो सस्ती कंपनी है। पटेल स्कोर बहुत ही अच्छा है, 8 का है। वैसे टर्न नंबर भी बढ़िया है, 1.73 है। करंट लायबिलिटी देखा जाए तो 79 करोड़, करंट एसेट 200 करोड़ है, रिजर्व 151 करोड़ का है, ईपीएस 90 है, ईपीएस 90 है, यानी लगभग लगभग 5% के पास ईपीएस भी। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में 25% है, डेप्थ 2 से 3 करोड़ देख सकते हैं, जो कि ज़्यादा कुछ नहीं है। चलिए पी देखते हैं, आप ग्राफ देख सकते हैं ग्राफ जैसे एकदम ब्लास्ट हो रहा है 5 सालों में। अभी देखा जाए पी तो पी में भी देख सकते हैं आप ईपीएस ग्रोथ, ये ब्लैक वाली जो बार है ईपीएस है, और पी एक्सपेंशन भी हुआ है और इसका ग्रोथ भी हुआ है, जिससे प्राइस टू बुक वैल्यू बढ़ा है। प्राइस टू बुक वैल्यू देख सकते हैं पहले 1 से शुरू होकर अभी 7 तक आया हुआ है, तो यानी यहाँ पे कंपनी का ग्रोथ हुआ है और पी एक्सपेंशन दोनों का फ़ायदा मिला है, इसलिए कंपनी ट्रेड कर रही है। देखा जाए तो पॉजिटिव पॉइंट क्या है, कंपनी ने अपने डेप्ट रिड्यूस किया है, डेप्ट फ्री कंपनी है।
अच्छा क्वार्टर रिजल्ट भी दिया है। Company deliver 49 C A G R last पाँच सालों से 49 परसेंट सी ए जी आर दे रही है और छब्बीस से पच्चीस परसेंट आर ओ ई का है, तीन साल का रिकॉर्ड है। Stock trading 11.6 time its book value. Company महंगा है प्राइस टू बुक वैल्यू के हिसाब से, देख सकते हैं यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं तो इसके A B B C G power Suzlon इसका क्या है, कंपटीटर है। और इन सबको अगर कंपेयर आप करते हैं पी के हिसाब से तो भी ये कंपनी सस्ती है। और इनका R O C R O E sales quarter growth देखते हैं तो भी ये अच्छी खासी और इसके कंपटीटर के हिसाब से बढ़िया है। Quarterly Results अब सेल्स ग्रोथ देखिए छियालीस, पचास, साठ, अड़सठ, पंचानवे, सड़सठ, एक सौ छः। सेल्स ग्रोथ भी लगातार कंटिन्यूस हो रहा है इसमें। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात की जाए तो देखिए तेरह परसेंट, छः परसेंट, चार परसेंट, सोलह परसेंट, बारह परसेंट, सत्रह, बीस, तीस, अट्ठाईस, यानी सोलह से लेकर तीस तक कंपनी ने अपना ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन इंक्रीज किया है। इस बार देखा जाए तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन घटा है, लेकिन फिर भी इनका प्रॉफिट बढ़ा है क्योंकि इतना सेल्स बढ़ा रहा है। तो सेल्स अगर किसी कंपनी का बढ़ रहा है, प्रॉफिट ग्रोथ बढ़ रहा है तो बढ़िया है। सेल्स ग्रोथ अगर किसी कंपनी का हो रहा है तो उसका फ्यूचर एस्पेक्ट भी बढ़िया माना जाएगा। चलिए ईयरली देखते हैं सेल्स ग्रोथ, तो देख सकते हैं ups and down sales and growth में हो रहा है एक सौ अठारह है, एक इकहत्तर, एक सौ अठारह, एक सौ अस्सी, दो सौ अस्सी, तीन सौ तिहत्तर। तो सेल्स ग्रोथ कंटिन्यूअस है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखती है ग्यारह परसेंट, बारह परसेंट, चार परसेंट, आठ परसेंट, ग्यारह परसेंट, उन्नीस परसेंट, पच्चीस परसेंट। ठीक है, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी बढ़ रहा है, सेल्स भी बढ़ रहा है, तो कंपनी का नेट प्रॉफिट तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। देख सकते हैं कि कंपनी ईयर वाइज भी अच्छा कर रही है। सेल्स ग्रोथ देख सकते हैं यहाँ पर बढ़िया है, प्रॉफिट ग्रोथ बहुत ही बढ़िया है, सी ए जी आर भी बहुत बढ़िया है। एक साल में देखिए इसने अपने five hundred percent, five hundred percent का सी ए जी आर दिया है। कंपनी फंडामेंटल देखा जाए तो बहुत ही अच्छी कंपनी है। शेयर कैपिटल देखा जाए तो बढ़ा है, रिजर्व देखिए तो बढ़ा है, बोरोइंग तीन करोड़ है जो कि कुछ ज़्यादा नहीं है, एक सौ इक्यावन इसके पास रिजर्व है, तीन करोड़ ज़्यादा है, कुछ नहीं है। फिक्स एसेट देखा जाए तो है सी करेंट अभी C W I P one है। इस बार कोई एक्सपेंशन नहीं हुआ है, इससे पहले कुछ एक्सपेंशन हुए थे। चलिए अच्छी बात है। अभी वर्क और इन्वेस्टमेंट अभी एक करोड़ का है। इन्वेस्टमेंट देखा जाए तो बीस करोड़ का दिखा रहा है कि इन्वेस्टमेंट करना है। चलिए एक छोटी सी कंपनी कैश फ्लो दिखा, कैश फ्लो इनका पॉजिटिव है, इससे बढ़िया क्या हो सकती है। ये एक छोटी सी कंपनी का कैश फ्लो भी पॉजिटिव है, जो बड़ी बड़ी कंपनियों का भी नहीं हो पा रहा है इस समय।
इस समय इजराइल और फ़िलिस्तीन की लड़ाई की वजह से स्टॉक मार्केट गिर रहा है, लेकिन फिर भी ये माइक्रो कैप अच्छी खासी बढ़ रही है। कुछ ना कुछ तो इसमें अच्छी बात है ही। चलिए डेप्टर डे वगैरह में देखते हैं तो डेप्टर डे 140 की जगह 120 हुआ है, बढ़िया है। इन्वेंट्री डे बयालीस की जगह बयासी की जगह बयालीस हुआ है, ये भी बढ़िया है। डे, डे पेएबल ये भी घटा है, कैश कन्वर्जन ये भी घटा है, वर्किंग कैपिटल ये भी घटा है, बढ़िया है। यानी सारे रेशियो जिसके घटे हैं जो कि बढ़िया ही है। प्रमोटर की बात की जाए तो प्रमोटर अपना स्टेक कांस्टेंट रखा है, एफ आई अपना स्टेक कभी बढ़ा रहा है कभी घटा रहा है। गवर्नमेंट का भी स्टेक इसमें बढ़ा है, देख सकते हैं गवर्नमेंट का स्टेक भी इसमें बढ़ा है। अब आते हैं पब्लिक में। पब्लिक में देखा जाए तो जिसने भी इसमें इन्वेस्टमेंट किया है उसने अपने स्टेक सभी कांस्टेंट रख रहे हैं, जबकि इतना हाई ग्रोथ देने के बाद भी अपने सेल नहीं कर रहे हैं। और आज अनाउंसमेंट देखा जाए तो इसमें newspaper extraction of unaudited financial result of second quarter and half ended, जो आज रिजल्ट आया है उसी के हिसाब से क्या हुआ है कि इस स्टॉक में आज 16% का अपर में मूव किया है। आप देख सकते हैं फाइनेंशियल रिजल्ट जो आया है इसी की वजह से ये हुआ है। तो कंपनी का ग्रोथ प्रोस्पेक्ट अच्छा है। अब आते हैं चार्ट एनालिसिस पे। एनालिसिस पे देखते हैं तो देख सकते हैं कि आज क्या हुआ, गैप अप 2000 से 2400 पे Shilchar Technologies का स्टॉक खुला है। तो रिजल्ट अच्छा है इसलिए इसने गैप अप बनाया है। Thank you so, thank you so much. इसका एनालिसिस जो भी करना आप टेक्निकल एनालिसिस दे सकते हैं। अभी ये स्टॉक ख़रीदने के हिसाब से बहुत महंगा है, तो कम कुछ प्राइस में अगर करेक्शन होता है तो ये ख़रीदा जाएगा। ये आपको देखा जाए 2000 के आसपास इसका बाइंग लेवल है। चलिए देखते हैं इसके बाद क्या होता है। Thank you, thank you so much, God bless you.